नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप लोगों का मेरे चैनल बुक रेडर में आज मैं आप लोगों के लिए एक बायोग्राफी लेकर आई हूँ एक ऐसे महान इंसान की जिसे हम सब जानते हैं मैं बात कर रही हूँ रिस्पेक्टेज श्री निवास रामा नुजन की रोबर्ट केनिगल ने बड़े ही सरल शब्दों में लिखा है तो आईए शुरू करते हैं श्री निवास रामा नुजन एक जीनिस मैथेमेटीशन थे वे रोयल सोसाइटी में फैलो बनने वाले दूसरे भारतिये और कैंब्रिज में ट्रिनेटी कॉलेज के फैलो बनने वाले पहले भारतिये थे इस बुक में आप रामा नुजन के बारे में कई दिल्चेश्ट बाते जानेंगे रामा नुजन बहुत विनमर इंसान थे दुनिया भर के मैथेमेटीशन उन्हें काफी मान देते थे बहुत कम उमर में उनकी मृत्य हो गई लेकिन अपने पीछे वो कई महान अच्विब्मेंट छोड़ गए जिस पर हम भारतियों को गर्व होना चाहिए अब्रामन बॉई हुड श्री निवास रामानुजन का जन्म बाई दिसंबर 1887 में हुआ था उनके पिता श्री निवास एक साड़ी की दुकान में कलर्ग थे उनकी मा कोमल तामल हाउस वाइफ थी और पास के मंदिन में गाया करती थे रामानुजन साउथ इंडिया के कुम कौनम गाउं में पले बढ़े थे रामानुजन एक जिद्धी लेकिन भावुक बच्चे थे एक बार जब वो छोटे और ना समझ थे तो उन्होंने मंदिर के प्रसाथ के लावा कुछ भी खाने से मना कर दिया था अगर उन्हें मन्चाहा खाना नहीं मिलता तो वो जमीन पर मिट्टी में लोटने लग जाते थे वो सुभाव के बड़े ही शान्त लेकिन हर बात को गौर से देखते और उनके बारे में सोचने लगते थे उनकी सवाल दूसरे बच्चों से काफी अलग होते थे जैसे यहां से बादल कितनी दूर है या इस दुनिया में पहला आदमी कौन था रामा नुजन को अकेले रहना पसंद था जहां दूसरे बच्चे बाहर खेलने के लिए मौका मिलते ही तुरंत भाग जाते थे वहीं रामा नुजन को घर पर समय बिताना अच्छा लगता था उन्हें स्पोर्ट्स में कोई रूची नहीं थी शायद यही कारण था कि वो थोड़े मोटे थे वो अपनी मा से अकसर कहते कि अगर किसी दिनका किसी बच्चे से जगड़ा हो गया तो उन्हें लड़ने की ज़रूरती नहीं पड़ेगी वो बस उस पर बैट जाएंगे और उसका काम तमाम हो जाएगा रामा नुजन कंगायन प्राइमरी स्कूल में पढ़ते थे वहाँ उन्हें बहुत कम रूम में इंगलिश बोलना सीक लिया था जब वो दस साल के थे तो उन्हें प्राइमरी एक्जाम पास की वो पूरी डिस्ट्रिक्ट में फर्स्ट आए थे इसके बाद उन्हें टाउन हाई स्कूल में एडमिशन लिया वहाँ वो छे साल तक पढ़े यहां पढ़ाई करना उन्हें सबसे ज़्यादा अच्छा लगा था वो हर सब्जेक्ट में अबल थे खास कर मैथ्स में एक दिन मैथ्स टीचर पढ़ा रही थी कि अगर किसी भी नंबर को खुद से डिवाइड करो तो उसका जबाब हमेशा एक होता है यानि अगर एक हजार फल है और उन्हें एक हजार लोगों में डिवाइड किया जाए तो सब को एक एक फल मिलेगा तब ही अचानक रामा नुजन बोले अगर जीरो को जीरो से डिवाइड किया जाए तो तब भी अंसर एक ही होगा अगर आप फल को किसी में डिवाइड नहीं करेंगे तो किसी को भी एक फल कैसे मिलेगा कम उम्र में भी उनके सवालों में लॉजिक था रामा नुजन के परिवार में पैसों की तंगी थी इसलिए वो किरायदाय रखते थे जब रामा नुजन 11 साल के थे तो दो ब्रामन लड़के उनके परिवार के साथ रहने के लिए आए वो पास के गौवर्मन कॉलिज में स्टूडन्ट थे उन लड़कों ने मैट्स में रामा नुजन की दिल्चस्पी देखकर उसे पढ़ाना शुरू किया लेकिन कुछी महीनों में रामा नुजन ने उनसे सब कुछ सीख लिया था इसके बाद वो कॉलिज की लाइबरी से और मैट्स किताबे लाने के लिए कहते एक बार उन लड़कों ने रामा नुजन को ट्रिग्नोमेट्रिक एक एडवांस बुक दी सिर्फ 13 साल की उम्र में रामा नुजन ने उसमें मास्टरी हासिल कर ली थी उन्हेंने क्यूबिक एक्वेशन और इंफिनाइट सीरीज के कंप्लेक्स कंसेप्ट को भी सीख लिया था उन्हें पाई और ए के निमेरिकल्स वैल्यू में बड़ी दिलचस्पी थी रामा नुजन अपनी बुद्धी की वजह से अपने स्कूल में एक सेलेब्रिटी बन गए थे दूसरे लोगों से वो काफी अलग थे कोई भी उन्हें पूरी तरह समझ नहीं पाया था लेकिन हर कोई उनकी बुद्धी और उनके सवाल सुनकर चकित रह जा था सबके मन में उनके लिए बहुत सम्मान था इन्हें स्कूल में एकैडमिक एक्सिलेंस के लिए कई सर्टीफिकेट भी मिले थे ग्रैजूएशन सेरिमेनी के दिन स्कूल के हैड मास्टर ने उन्हें mathematics के लिए जो सबसे उचा आवार्ड होता है उससे समानित किया। उन्होंने रामा नुजन को audience से introduce कराया और कहा ये लड़का 100% या A+. से भी ज़्यादा deserve करता है। Math में इसकी कोई बराबरी नहीं कर सकता। Enough is enough रामा नुजन हाई स्कूल में एक all-rounder थे। करने लगे। उन्हें English, Physiology, Greek या Roman History पढ़ने में बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं था। इस वज़े से वो इन सभी सब्जेक्ट में fail हो गए। वो स्कूल में सारा वक्त maths के problem solve करने में बिता देते। ना वो क्लास के लेसन में ध्यान देते और ना किसी discussion में हिस्सा लेते। हर वक्त वो बस algebra, geometry और trigonometry की किताबों में खोए रहते। उनके इस रवए के कारन उन्होंने scholarship भी खो दी थी। क्योंकि maths के अलावा दूसरे subject में उनके number बहुत खराब थे। उन्होंने कुछ समय तक school जाने की कोशिश भी की लेकिन वहाँ pressure बहुत ज़्यादा था। 17 साल की उम्र में रामा नुजन घर से भाग गए थे। एक साल बाद उन्होंने फिर पचायपपा कॉलेज में first arts या degree के लिए admission लिया। उनके नए math teacher ने उनकी notebook देखी तो चखित हो गए। वो math की problem solve करने के लिए रामा नुजन के साथ ज़्यादा वक्त बिताने लगे। जिस problem को उनके teacher 12 steps में solve करते उसे रामा नुजन 3 steps में solve कर देते थे। एक senior math के professor भी उनके talent को notice किया। उन्होंने रामा नुजन को math के journal में दिये problem को solve करने के लिए encourage किया। अगर रामा नुजन किसी problem को solve नहीं कर पाते तो वो professor को solve करने को देते थे। लेकिन आश्र की बात तो ये थी कि उनके जो सबाल रामा नुजन सॉल्व नहीं कर पाते उसे उनके प्रोफेसर तक सॉल्व नहीं कर पाते थे गौर्मन स्कूल में भी यही सिलसला कायम रहा सभी जानते थे कि रामा नुजन मैथ में जीनियस थे वो तीन घंटे के मैथ एक्जाम को सिर्फ 30 मिनट में पूरा कर देते थे लेकिन फिर भी वो बाकी सब्जेक्ट में फेल हो गए एक बार फीजियोलॉजी सब्जेक्ट के एक्जाम में डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में पूछा गया रामा नुजन ने बिना जवाब दिये लिखा बिना अपना लिखे एक्जाम शीट वापस कर दी उन्होंने शीट पर सिर्फ इतना लिखा था सर मैं डाइजेशन के चैप्टर को डाइजेस्ट नहीं कर पाया प्रोफेसर को पढ़ते ही समझ गए कि ये किस ने लिखा था रामा नुजन एफ़े के एक्जाम में फेल हो गए थे उन्होंने अगले साल दुबारा कोशिश की लेकिन वो फिर फेल हो गए सभी जानते थे कि रामा नुजन एक गिफ्टेड इनसान थी लेकिन एजुकेशन सिस्टम के कुछ रूल्स थे इसलिए कोई कुछ नहीं कर सकता था फिर उन्होंने कुछ स्टूडेंट्स को मैथ में टूशन देने की कोशिश की लेकिन किताबों में दिये स्टेप से वो कभी सहमत ही नहीं हुए रामा नुजन उसे अपने तरीके से सॉल्व करते 20 साल की उन्हों में ना उनके पास कोई जॉब थी ना कोई डिग्री और ना लाइफ में कोई डारेक्शन वो अपना ज़्यादातर समय घर की छट पर बैटे मैट्स के प्रब्लम सॉल्व करते वे बिताते थे उनके पास से ना जाने कितने लोग गुजर जाते लेकिन वो बस अपने एक्वेशन और थियोरम की दुनिया में मगन रहते उनके माता पिता उन्हें समझाते लेकिन धीरे धीरे उनके सब्र का बान तोटने लगा एक दिन उनकी मा ने कहा कि बस बहुत हुआ उन्होंने रामा नुजन को कुछ ऐसा करने के लिए कहा जिसे एक साइकोलेजिस्ट टाइम टेस्ट इंडियन साइको थेरपी कहते हैं कुछ समझें आप वो कुछ नहीं बलकि अरेंज मैरिज की बात कर रहे थे सर्च फोर पैटरॉंस एक दिन रामा नुजन की मां कुछ दोस्तों से मिलने दूसरे गाउं गई वहाँ उन्होंने नौ साल की एक लड़की को देखा जिसका बड़ा प्यारा सा चहरा था और शरारती आँखे थी उसका नाम जानकी था उन्होंने लड़की की कुंडली मांगी और उसे रामा नुजन की कुंडली से मिलाने लगी उन्होंने सोचा कि रामा नुजन के साथ उनकी जोड़ी बहुत अच्छी रहेगी इसलिए उन्होंने जानकी के परिवार से बात चलाई जानकी का परिवार गरीव था और दहेज में बस कुछ तांबे के बरतन ही दे सकते थे जानके उनकी पांच बेटियों में से एक थी रामनुजन जवान थे लेकिन ना उनके पास जवाब थी और ना कोई डिगरी उनका परिवार भी गरीव था लेकिन उनकी माँ ने बड़े गर्व से उनने बताया कि उनका बेटा मैस का जीनियस था शादी के दिन रामनुजन और उनकी माँ को देर हो गए जिस ट्रेन से वो आ रहे थे उसने वहाँ पहुँचने में घंटों लगा दिये इसलिए वो जानके के घर रात एक बज़े पहुँचे इस शादी में कुछ और बूरी घटनाए भी घटी लेकिन फिर भी रामनुजन की माँ इस शादी से खुश थी इस तरह बाइस साल की उम्र में रामनुजन की शादी हुई शादी होने के बाद अब वो पूरे दिन घर पर नहीं बैठ सकते थे इसलिए एक अच्छे मौके या जॉब की तलाश में रामनुजन निकल पड़े पहले वो मदरास गए उन्होंने घर घर जाकर दोस्तों से मदद मागी उनके पास अपनी टैलेंट का बस एक ही सबूत था उनके नोट बुक्स जिसमें उन्होंने मैथ के अंगिनद प्रब्रम्स सॉल्व किये थे और कई ठियोरम लिखें वो उनके लिए बहुत खास थे लेकिन ये रास्ता उनके लिए असान नहीं था क्योंकि उनके पास कोई डिग्री नहीं थी जिस वज़े से कई लोग ने उन्हें रिजेक्ट कर दिया चंद लोग ही थे जिनने रामा नुजन के पोटेंशिल को पहचानार उन्हें एक मौका दिया उनमें से एक थे राम चेंदर राव जो इंडियन मैथेमेटिकल सोसाइटी के डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर और सेक्परेटरी थे राम ने उन्हें कोई जॉब नहीं दी बलकि स्कॉलर्शिप दी ताकि रामा नुजन इंडियन मैथेमेटिकल सोसाइटी के जनरल के लिए लिख सके इस काम के लिए वो उन्हें हर महिने 25 रुपे देते थे रामा नुजन ने जनरल के लिए कुछ रिसर्च, पेपर्स और कुछ इंट्रेस्टिंग मैथ की सवाल लिखे धीरे धीरे सबका ध्यान उनकी और जाने लगा मदरास में समुदर के पास रहना उन्हें बड़ा अच्छा लगता था एक बार रामा नुजन से बोर्डिंग हाउस में उनके एक दोस्त मिल ले आए उन्हें ने कहा रामा नुज सब तुम्हें जीनियस कहते हैं रामा नुजन ने कहा मैं कोई जीनियस नहीं हूँ मेरी कोहनी को देखो ये तुम्हें मेरी कहानी बता देगा उनकी कोहनी इंक के कारण काली हो गई थी वो बोर्ट पर लिखे equation को मिटाने के लिए इसका इस्तमाल करते थे उनके दोस्त ने पूछा तुम पेपर का इस्तमाल क्यों नहीं करते रामरुजुन ने कहा कि पेपर खरीदने के उनकी हैसित नहीं थी उन पैसों को वो खाना खरीदने के लिए बचा कर रखना चाहते थे कभी कभी वो पहले से इस्तमाल कियोए पेपर पर लाल इंक से लिखा करते थे ऐसे ही एक चीज से दूसरे चीज का रास्ता बनता गया और रामा नुजर ने मदराज स्पोर्ट आफ टरस्ट में काम करना शुरू कर दिया उन्होंने आफिसर इन चार्ज सर फ्रांसीस प्रिंग और सेकेंड इन कमांड नराएन आयर ने जाब पर रखा था उन्हें एकाउंटिंग कलर की पुजीशन दी गई जिसके लिए उन्हें महीने के 30 रुपे मिलते थे सर फ्रांसीस और नराएन आयर दोनों उनके प्रतीब बड़े दयाल हुथे जब ज़्यादा काम नहीं होता तो वे उन्हें मैस के प्राब्लम सॉल्व करने की इजाज़त दे देते वो कैंबरेज उनिवरस्टी के मतेमेटिशन के लिए लिखे जाने वाले लेटर का ड्राफ तियार करने भी उनकी मदद करते सर्फ फ्रांसिस के जरिये बिटिश आफिसर्स को रामा नुजन के एक्स्ट्रा और्णरी टेलेंट के बारे में पता चला लेकिन वो फैसला नहीं कर पा रहे थे कि उन्हें क्या करना चाहिए उनमें से कुछ को लगता था कि रामा नुजन पागल थे उनमें से कुछ ने सला दी कि अगर भारत में रामणुजन को कोई नहीं समझता तो उन्हीं कैंपरिज में बेहतर स्पोर्ट और ट्रेनिंग मिल सकती है रामानुजन ने कैम्परिज में अपने काम के सेंपल के साथ लेटर भेजे वहाँ के दो मैथेमेटिशन ने उन्हें रिजेक्ट कर दिया सिर्फ एक नहां कहा उनका नाम जी एच हार्डी था अपने लेटर में रामा नुजन ने खुद को मदरा स्पोर्ट आफ ट्रस्ट में मामूली सैलरी पर काम करने वाले एक कलर के रूप में इंटर्डियूस किया उन्होंने बताया कि उनके पास युनिवर्स्ट्री एजुकेशन तो नहीं थी लेकिन वो अपने लिए एक नया रास्ता बना रहे थे उन्होंने ये भी लिखा कि वो गरीब थे और अपना काम पब्लिश नहीं कर सकते थे इस लेटर के साथ उन्होंने अपना लिखा हुआ पचास थियोरम भी भीजा एक जगा उन्होंने उस रिसर्च के बारे में तरक भी दिया जो हार्डी ने तीन साल पहले कैम्परिज में लिखा था पहली बाद जब हार्डी ने रामा नुजन के लेटर को पढ़ा तो उन्हें लगा ये कोई शरारत थी उन्हें पहले भी ऐसे कई लेटर मिल चुके थे जिनमें किसी ने दावा किया था कि वो मैट्स का मुश्किल से मुश्किल प्रॉब्लम भी सॉल्व कर सकता था लेकिन हार्डी रामा नुजन के लेटर को दिमाग से नहीं निकाल पा रहे थे उन्हेंने कभी भी रामा नुजन के बनाए हुए थोरम जैसा कुछ नहीं देखा था यहां तक कि उन्हें इसकी कभी कल्पना भी नहीं की थी ये लैटर उन्हें पूरे दिन परिशान करता रहा इसलिए उन्होंने अपने सबसे अच्छे दोस्त जान लिटल वुड को उसे दिखाने का फैसला किया उस रात तीन घंटे तक वो दोनों रामा नुजन के थियोरम को पढ़ते रहें हाडी को हसास हुआ कि ये अब तक का सबसे कमाल का लैटर था जिसने उन्हें सोचने पर मजबूर किया था उन्होंने कहा कि रामा नुजन के थियोरम ने उनकी बोलती बंद कर दे थी हाडी के अनुसार उन थियोरम्स पर कोई एक नज़र डाल कर बता सकता था हाडी को ये यकीन हो गया था कि रामा नुजन को धोखेवाज नहीं था क्योंकि किसी आम आदमी का ऐसे थियोरम को इमेजन कर पाना भी इंपॉसिबल था हाडी ने ट्रिनिटी कॉलेज में अपने सभी साथियों को रामा नुजन का लैटर दिखाया उन्होंने लंदन में इंडियन आफिस को भी एक लैटर लिखा उनके एक्षा थी कि रामा नुजन को कैंडरिज बुलाया जाए बेशक हाडी ने रामा नुजन के लैटर का भी जवाब दिया उन्होंने लिखा सर मुझे आपके थिर्म काफी दिलचस्प लगे मैं जल्द से जल्द आपका और भी काम देखना चाहूंगा अब जब रामा नुजन को हाडी का सपोर्ट मिल गया तो ब्रिटिश आफिसर्ज उन्हें सीरियस लेने लगे रामा नुजन के पास अब भी कोई डिग्री नहीं थी लेकिन मदरास युनिवर्स्ट्री के चांसलर ने उनके लिए रूल्स में थोड़े बदलाव किये उन्होंने उन्हें प्रेजिडेंसी कॉलेज में रिसर्च स्कॉलर्शिप आफिर की इसके लिए उन्हें महीने के 75 रुपे दिये गए रामानुजन ने कैम्बरिज आने के इंविटीशन को मना कर दिया था वो एक समर्पित हिंदु ब्रामन थे और विदेश ना जाने की परंपरा को कायम रखना चाहते थे इससे हार्डी थोड़ा नराज हुए लेकिन वो अब भी रामानुजन को कैम्बरिज बुलाना चाहते थे इसके लिए हार्डी ने अपने दोज से मदद मांगी इएच नैविल मदरास में लेक्चर देने वाले लेकिन हार्डी ने उन्हें एक और मिशन दिया जो कि ये था कि वो किसी भी तरह रामानुजन को इंगलेंड आने के लिए राजी करें रामानुजन ने जब हार्डी के लेटर का जवाब दिया था तो उसमें लिखा था कि मुझे आप में ऐसा दोस्त मिला है जो मेरे काम की सराना करता है हार्डी खुद एक नामी ग्रामी मैथेमेटीशन थे वो ग्रॉयल सोसाइटी के फैलो भी थे सिर्फ उनकी बदारत रामानुजन को एक पर्मानेंट जॉब दी गई जिस वज़ा से वो अपने परिवार को सपोर्ट कर पा रहे थे एक दिन रामानुजन ने सपने में नामकल मंदिर में कुछ देखा जिसके बाद उन्हें यकीन हो गया था कि उन्हें एक पर विदेश जरूर जाना चाहिए मार्च 1914 में वो हार्डी से मिलने के लिए निकल पड़े रामानुजन स्प्रिंग रामानुजन जब कैम्परिज गई तो स्प्रिंग का मौसम था उस प्यारे मौसम में कई कूबसूरत फूल खिलते थे उन्हें कैम्पस में रहने की जगा दी गई उन्होंने हार्डी और लिटल वूड के साथ काम करना शुरू कर दिया रामानुजन ने कहा कि वो दोनों उनके प्रती बहुत दयालू और मददगार थे वो कहते हैं ना जैसा देश वैसा भेस तो बस रामानुजन ने भी वेस्टरिन कपड़े पहनना शुरू किया लेकिन वो चपल हिंदुस्ताने ही पहनते थे वो कहते हैं कि जूते उनके पैरों को तकलीव देते हैं रामानुजन ने पिछले दस सालों में लिखे लगबग तीन हजार थियोरम हार्डी और लिटल वुड को दिखाएं हार्डी ने कहा कि उनमें से कुछ गलत थे कुछ पहले से ही मतेमेटीशन ने खोच लिये थे लेकिन उनमें से दो बटा तीन एक्स्ट्रा ओर्डिनरी थे जो किसी को भी आजचेर चकित कर सकते थे रामानुजन के साथ कुछ मेंने काम करने के बाद हार्डी और लिटल वुड को लगा कि अभी तो उन्होंने रामानुजन के पोटेंशल की बस एक जलक देखी थी वो तो एक समंदर की तरह थे जिसमें बहुत ग्यान भरा हुआ था हार्डी ने तो यहां तक कहा कि उन्होंने आज तक रामानुजन के स्किल जैसा मैथेमेटेशन का नहीं देखा था और उनकी तुलना सिर्फ इलर और जैकॉबी जैसे जीनियस और दिगजों से ही की जा सकते थे हार्डी ने एक बार लिखा रामानुजन मेरे खोज थे लेकिन मैंने उन्हें नहीं बनाया है उन्होंने खुद अपने आपको बनाया है हार्डी इस बास से खुश थे कि रामानुजन जैसे ही रहे वो सबसे पहले तलाशने में काम्याब हुए वो खुद रामानुजन के मैनिस्क्रिप्स को एडिट करते और उसे पब्लिश करने भेज देते 1914 में रामानुजन के जीनियस काम को पब्लिश किया गया हार्डी ने उसे तुरंथ लंदन मैथिमेटिकल सोसाइटी में अपनी दोस्तों के साथ शेयर किया रामानुजन के पहले पेपर का टाइटल था मोडिलर एक्वेशन और अप्रॉक्सिमेशन टू पाए आखे रामानुजन केम्परिज के अति बुद्धिमान कम्यूटी के मेंबर के रूप में चर्चित होने लगे वहां कई जीनियस थे जिन्होंने समझा और उनके काम के पोटेंशल को पहचाना 1915 तक रामानुजन के नौ पेपर पब्लिश हो चुके थे इंडियन स्टुडेंट्स उन्हें बहुत पसंद करते थे वो एक मैट्स के जीनियस के रूप में जाने जाते थे जिन्हें कैम्परिज बुलाने के लिए अंग्रेजोंने 80 चोटी का जोर लगा दिया था कभी कभी रामानुजन लंदन के जू या ब्रिटिश मीजियम देखने जाया करते थे चार्लीज आंट नाम का एक कॉमेडी प्ले उन्हें बहुत पसंद था वो कॉलेज के अंडर ग्राजुट लाइफ के बारे में था वो इतना मज़ेदार था कि हस्ते हस्ते रामानुजन की आँखों से आसो आने रखते थे कैम्डीज में रिसल स्टूइट बनने के लिए यूनिवरस्टी के डिगरी होना ज़रूरी था लेकिन वहां की लोगों ने खासकर रामानुजन के लिए कुछ छूट दे दी थी मदरास में अथारिटीज ने उनकी स्कॉलर्शिप को दो सालों के लिए और बढ़ा दी थी एक आफिसर ने पहले ही अनुमा लगा लिया था कि रामानुजन एक दिन ट्रेटी कॉलेज के फैलो बनेंगे मदरास से स्कॉलर्शिप के रूप में रामानुजन को हर साल 250 पाउंड मिलते थे इसके साथ उन्हें कैम्बरेज से हर साल 60 पाउंड मिलते थे इन में से 50 पाउंड वो अपने परिवार को भेज दे थे फिर भी उन्हें कोई financial problem नहीं थी क्योंकि वो बड़ी साथगी से रहते थे 1916 में वो हुआ जिसे अब तक रामानुजन अचीव नहीं कर पाए थे Trinity College ने उन्हें Bachelor of Arts की डिगरी दी उन्हें Research के जरिए ये डिगरी मिली थी ये उन्हें highly composite numbers पर लिखे हुए उनके paper के लिए दिया गया था Finally उन्होंने बाकी student के साथ graduation photo के लिए post दिया रामानुजन के paint की लंबाई कुछ इंच छोटी थी और उनके suit के बटन कसे हुए थे लेकिन आखिर आप वो रामानुजन से रामानुजन भी ये पास हो गए थे The English Chill रामानुजन जादा जादर अपने कमरे में अकेले ही खाना खाते उनके पास एक छोटा सा stove था जिस पर वो सबजियां बनाते थे जहां hardy और दूसरे लोग high table में खाना खाते रामानुजन अकेले खाना पसंद करते थे इसका कारण ये था कि वो अपना strict vegetarian diet बनाए रखना चाहते थे अंग्रेज, मर्टन और बीफ खाने के शकीन थे और डिनर टेल पर वेटर घूम घूम कर नौन वेज खाना सर्व गरता था लेकिन रामानुजन को त्रिप्ती अपने सांबर चावल और दही से ही मिलती थी वो बाहर घूमने फिरने के शौकीन नहीं थे वो भीड भाड से ज़्यादा कम लोग की ग्रूप में comfortable महसूस करते थे इसलिए जातर समय वो अपने कमरे में ही बिताते थे हाड़ी अपनी खाली समय में क्रिकेट या बेसबॉल खेलते थे वो संडे एसस सोसाइटी के मेंबर भी थे कई इंडियन स्टूरेट ने मजेली डिबेटिंग सोसाइटी को जोईन किया लेकिन रामानुजन इन सबसे दूर अपने आप में मस्त रहते थे सर्दियों का मौसम शुरू हुआ उस च्टूरती ठंड में और वर्ल्ड वार एक के दुरान रामानुजन को घर की याद आने लगे वो अपने देश की परंपरा और कल्चर को मिस कर रहे थे जिनके बीच वो बड़े हुए थे लेकिन सबसे ज़्यादा उन्हें अपनी पत्मी की याद आ रही थी और वो अपनी मा के लाड़ को तरस रहे थे 1917 में रामानुजन के लिए सिचुएशन और मुश्किल हो गई थी उन्हें टूबलर क्लोसिस हो गया था जिस वज़े से उन्हें कई महीनों तक होस्पीटल में रहना पड़ा डॉक्टरों ने इसका कारण खाने पीने की कमी और निट्रीशन डेफिशेंसी बताया था जो उस वक्त यूरोप में काफी फैला हुआ था ये सब उनके लिए और ज्यादा तकलीफ दे तब हुआ जब कई महीनों तक उन्हें अपने घर से कोई लेटर नहीं मिला उनकी मा या जानकी की तरफ से भी कोई लेटर नहीं आया था बात में पता चला कि उनकी मा ही उनके लेटर को रोक रही थी ना वो जानकी को रामा नुजन के लेटर पढ़ने देती और ना उनके लेटर को रामा नुजन को भीजती उन्होंने जानकी से कहा कि उसके लेटर बड़े बचकाने और बेवकुफी भरे थे रामा नुजन चाहते थे कि जानकी कैम्बरिज आ जाए लेकिन उनकी माँ ने उने आने नहीं दिया जानकी अपनी सास के बेवार से परिशान हो गई थी फिर उसे अपने भाई की शादी में वहां से बच कर निकलने का मौका मिला जानकी लंबे समय तक अपने सस्वराल वाफस नहीं गई रामा नुजन बहुत चिंती थे घर से कोई खबर नहीं मिलने कारण वो बहुत दुखी थे ट्यूबर क्लॉसिस का उनके शरीड पर और इस चिंता का उनके मन पर गहरा असर हो रहा था वो बहुत कमजोर हो गए थे और उनका वजन गिरता जा रहा था उन्हें नुट्रीशियस और हल्दी खाने की जरूरत थी लेकिन इन सब के बावजूद वो इस बात पर अड़े रहे कि वो बेजिटेरिन खाने के लावा कुछ नहीं खाएंगे 1917 का सार उनके लिए बेहुत मुश्किल वक्त था दुनिया में जंग छिड़ी हुई थी बिमारी ने उन्हें घेर रखा था परिवार से कोई खबर नहीं थी और कपकपाने वाले सर्दी में वो बिल्कुल अकेले और हताश हो गए थे इन सब का रामा नुजन के दिलो दिमाग पर गहरा असर हुआ और जनवर 1918 में उन्होंने खुद की जान लेने की कोशिश की उन्होंने रेल की पड़रियों पर छलांग लगा दी थी और सामने से एक ट्रेन तेजी से उनकी तरफ बढ़ रहे थी ये तो चमतकार ही था कि एक गार्ड ने उन्हें देख लिया और समय रहते स्विच खीच लिया ट्रेन उनकी बिल्कुल सामने कुछ फुट की दूरी पर आगर रुके रामा नुजन की जान तो नहीं गई लेकिन उनकी कई जगा चोटे आई फिर उन्हें पुलिस स्टेशन ले जाया गया हाडी उन्हें वहाँ लेने पहुंचे उन्हें ने इंस्पेक्टर से रामा नुजन को जेल में बंद ना करने की रिक्वेस्ट की उन्हें बचाने के लिए हाडी ने जूट बोड़ा की बिलकुल उनकी तरह रामा नुजन भी रॉयल सोसाइटी के फैलो थे शायद वहां रॉयल सोसाइटी के फैलो को इतनी असानी से गिरफतार नहीं किया जा सकता था इसलिए पूलिस को ने पता लगाया और उन्हें पता चला कि सच में रामा नुजन एक नामी मैथेमेटीशन थे इसलिए उन्होंने उन्हें छोड़ने का फैसला किया इस घटना के एक महीने बाद हाडी का बोला हुआ जूट हकीकत में बदल गया रामा नुजन इस पर विश्वास नहीं कर पा रहे थे उन्होंने तीन बार लेडर को पढ़ा उस साल रॉयल सुसाइटी के फैलो बनने के लिए एक सो चार कैनिडेट्स में सिर्फ पंद्रा लोगों को चुना गया था रामा नुजन उन्में से एक थे मई 1911 में रामा नुजन अफिशली एस रामा नुजन एफ आर एस बने स्वयंबू जंग खत्म होने के बाद रामा नुजन घर लोटने की तयारी करने लगे हाड़ी और डॉक्टर ने सुझाफ दिया कि रामा नुजन की हल्थ के लिए यही बहतर होगा कि वो घर लोट जाए इस बीच इंडिन मैथमेटिकल सोसाइटी उनकी सकसेस का जश्न मना रहे थी उन्होंने उनके F.R.S. के महान अचीवमेंट के लिए उनके समानित किया उनके घर वापसी की खबर सोसाइटी जनरल के फ्रंट पेज पर छपी थे मार्च 1919 में रामा नुजन मुंबई पहुंचे वहाँ डाक पर उनकी मा और उनके छोटे भाई उनका इंतिसार कर रहे थे वहाँ से मदराज जाने के लिए वो एक शिप में सवार हुए मदराज में रामा नुजन अपनी पत्नी और परिवार के बाकी लोगों से मिले जान की तब 18 साल की हो गई थी रामा नुजन को मदराज यूनिवरस्टी में प्रोफेसर बनने का आफर मिला लेकिन उनकी तबियत दिन बदिन खराब होती जा रही थी वो कहने लगे थे कि वो 35 की उम्र से ज़्यादा नहीं जी पाएंगे और जल्दी उनकी सांसे बंद हो जाएगी जानकी ने उनकी बहुत देखवाल की वो अंत तक उनके साथ खड़ी रही एक दिन रामा नुजन पेट में भयंकर दर्द की शिकायत कर रहे थे उनका शरीर सूख कर हड़ियों का धाचा बन गया था अपरेल 26 1922 को रामा नुजन ने आखरी सांसे ले 32 साल की कम अमर में वो दुनिया को छोड़ कर चले गए हाड़ी को रामा नुजन की मौत के खबर से गहरा सदमा लगा था 20 साल बाद भी वो रामा नुजन के साथ बिताय हुए उस वक्त को उसी सम्मान और भावुकता से याद करते थे उन्होंने हमेशा इस बात पर जोर दे कर कहा था कि रामा नुजन एक सेल्फ मेड आदमी थे Conclusion तो इस बुक में आपने श्री निवास रामा नुजन के बारे में जाना आपने उनकी स्ट्रगल और उनकी सपनों के बारे में जाना एक बड़ी सक्सेस पाने के लिए फेलियर का भी सामना करना पड़ता है और रामा नुजन भी इस से अच्छूते नहीं थे वो कई बार फेल हुए लेकिन अंत में वो एक सक्सेसफुल इंसान बन कर उबरे वो एक परफेक्ट इंसान नहीं थे लेकिन अपनी पूरी जिन्दगी अपना एक पैशन फालो करने में लगा दिया उनकी हमेशा बस एक ही इक्छा थी मैट्स के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानना उनके समय का एजुकेशन सिस्टम सक्त था कई लोगों उने उने गरत भी समझा बस कुछ लोगी इस हीरे की चमक को देख पाएं कुछ लोगों ने उने पागल भी समझा लेकिन उनके जीनियस माइन को भी कभी कोई पीछे पकड़ी कर नहीं रख पाया अपने छोटे से जीवन में जिस चीज में जिस से उनको प्यार था उसके माध्यम से उन्होंने नौलिज के फिल्ड में बड़ा योगदान दिया सबका मानना है कि रामा नुजिन के एफट कभी विरत नहीं जाएंगे हर एक भारतियों कोण पर गर्व है और हम सब के लिए एक inspiration है तो आएए इसी के साथ आज हम अपने ये biography खत्म करते हैं आगे फिर मिलेंगे एक नई कहानी या एक नई biography के साथ अगर आपको ये biography अच्छी लगी तो आप मेरी चैनल को subscribe करें Thank you